ऊर्जा के कुछ स्रोतों का तुम विचार कर सकते हो। वनस्पतियाँ अन्न बनाने के लिए सूर्य प्रकाश का उपयोग ऊर्जा के रूप में करती हैं। घर में हम कोयला, रॉकेल, एलपीजी का उपयोग अन्न बनाने के लिए करते हैं। पचन क्रिया के बाद अन्न हमें ऊर्जा देता है। हमारे घरों में पंखा, कंप्यूटर, मिक्सर, हीटर, प्रशीतक जैसी विविध संयंत्रों का उपयोग करने के लिए विद्युत ऊर्जा का उपयोग पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, सौर, ज्वारीय, नाभिकीय ये उद्योग में इस्तेमाल होने वाले ऊर्जा के स्रोत हैं। कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस ये ऊर्जा के क्षय स्रोत हैं और सौर, ज्वारीय को ऊर्जा का अक्षय स्रोत कहते हैं, क्योंकि वह कभी समाप्त नहीं होंगे। क्या मानव कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस बना सकता है? नहीं। कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस मानव नहीं बना सकता। जंगल और समुद्री जीव गाड़े जाने पर वह प्रकृति में तैयार हुए हैं। इसके लिए दशलक्ष वर्ष लगे। कोयला बनने की प्रक्रिया तो अब भी जारी है। तो हम ये क्यों कहते हैं कि कोयला और पेट्रोलियम समाप्त होंगे? औद्योगिक क्रांति के बाद पिछले वर्षों से कई गुना अधिक ऊर्जा की मांग बढ़ी। कोयला और पेट्रोलियम का उपयोग अविचारपूर्वक किया गया और बाद में लोगों को ज्ञान हुआ कि पेट्रोलियम और कोयला क्षय ऊर्जा स्रोत हैं और वो जल्द ही समाप्त हो सकते हैं। ये भय और देशों के विकास के लिए आगे की ऊर्जा की आवश्यकता के कारण वैज्ञानिकों ने ऊर्जा के ऐसे पर्याय ढूँढने शुरू किए जो अक्षय हो और जिनसे पर्यावरण को कम से कम हानि हो। परमाणु ऊर्जा एक ऐसी ऊर्जा है जो पर्यावरण को कम हानि पहुंचाती है, क्योंकि उसमें ज्वलन अथवा कार्बन डाइऑक्साइड या अन्य प्रदूषण करने वाले गैसों की उत्पत्ति नहीं होती। परमाणु ऊर्जा के उपयोग से बड़े पैमाने पर विद्युत निर्मित करने वाले यंत्र को परमाणु भट्टी कहते हैं। परमाणु भट्टी में नाभिकीय अभिक्रिया से परमाणु में मौजूद नाभिकीय ऊर्जा परमाणु ईंधन पर मुक्त करते हैं। ये नाभिकीय अभिक्रिया कैसी होती है, ये हम देखेंगे। नाभिकीय अभिक्रिया के दो प्रकार हैं, एक विखंडन अभिक्रिया, दो विलय अभिक्रिया। इन दोनों प्रकारों में प्रचंड ऊष्मा ऊर्जा उत्पन्न होती है, जिसका रूपांतरण बाद में विद्युत ऊर्जा में किया जाता है। विखंडन अभिक्रिया में न्यूट्रॉन अथवा अन्य समान कणों का मारा करके रेडियोधर्मी तत्व के परमाणु का नाभिक विभिन्न तत्वों के दो या अधिक नाभिकों में विभाजित हो जाता है। विलय अभिक्रिया में समान अथवा अलग तत्वों के दो या अधिक नाभिकों को कुछ विशिष्ट परिस्थितियों में नए तत्व का नाभिक तैयार करने के लिए एकत्र आने पर मजबूर किया जाता है।
बहुत सी परमाणु भट्टियाँ अनियंत्रित विखंडन नाम की नाभिकीय अभिक्रिया के सिद्धांत पर काम करती हैं। एक किलोग्राम यूरेनियम के विखंडन से तैयार होने वाली ऊर्जा तीन दशलक्ष टन कोयला जलाकर निर्माण की हुई ऊर्जा के बराबर होती है। तो तुम कल्पना करो कि यदि यह ऊष्मा संयंत्र परमाणु भट्टी में रूपांतरित की जाए तो कितना कोयला बचा सकते हैं। भारत में 22 परमाणु भट्टियाँ आठ स्थानों पर कार्यरत हैं, जो 6780 मेगावाट ऊर्जा उत्पन्न करती हैं और 11 परमाणु भट्टियाँ निर्माण में हैं, जो अधिक 8100 मेगावाट ऊर्जा उत्पन्न कर सकेगी। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र ने बनाई हुई अप्सरा ये सबसे पहली परमाणु भट्टी है। अप्सरा 4 अगस्त 1956 में कार्यान्वित हुई। परमाणु भट्टी जिन सिद्धांतों पर काम करती है वो हम देखेंगे। परमाणु भट्टी नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया के सिद्धांत पर काम करती है। इस श्रृंखला अभिक्रिया को पढ़ेंगे। भट्टी में यूरेनियम, प्लूटोनियम अथवा थोरियम जैसे परमाणु ईंधनों का उपयोग करते हैं। इसे समझने के लिए परमाणु ईंधन यूरेनियम 235 इस समस्थानिक के नाभिक का विखंडन होकर क्रिप्टन बयानवे तथा बेरियम 141 इन भिन्न तत्वों के नाभिक और दो से तीन न्यूट्रॉन का निर्माण होता है। न्यूट्रॉनों की गति कम करने पर वे और यूरेनियम 235 के नाभिकों का विखंडन करते हैं। इस प्रकार से नाभिकीय विखंडन की श्रृंखला अभिक्रिया होती है। इसमें नाभिक से बड़े पैमाने पर नाभिकीय ऊर्जा अर्थात परमाणु ऊर्जा मुक्त होती है। संभावित विस्फोट टालने के लिए श्रृंखला अभिक्रिया नियंत्रित रखते हैं। यह विखंडन श्रृंखला अभिक्रिया ज्यादा न्यूट्रॉन्स अवशोषित करके वो आगे यूरेनियम 235 के नाभिक पर एक ही न्यूट्रॉन का आघात करके नियंत्रित की जाती है। इस मार्ग से विखंडन श्रृंखला अभिक्रिया नियंत्रित पद्धति से चलती है, जिसका उपयोग ऊर्जा निर्मित के लिए होता है, अर्थात परमाणु ऊर्जा का शांतिपूर्ण उपयोग। श्रृंखला अभिक्रिया परमाणु भट्टी में नियंत्रित करने के लिए न्यूट्रॉन्स का वेग और संख्या कम करने के लिए संचालक अथवा मंदक का उपयोग किया जाता है। न्यूट्रॉन की गति कम करने के लिए ग्रेफाइट या भारी जल का संचालक रूप में उपयोग किया जाता है। विखंडन श्रृंखला अभिक्रिया जारी रखने के लिए केवल एक ही न्यूट्रॉन एक नाभिक के विखंडन के लिए होना चाहिए। न्यूट्रॉन को अवशोषित करके उनकी संख्या कम करने के लिए बोरॉन, कैडमियम, बेरिलियम आदि की छड़ों का नियंत्रक के रूप में उपयोग करते हैं। विखंडन प्रक्रिया में निर्माण होने वाली ऊष्मा पानी का शीतक के रूप में उपयोग कर अलग की जाती है। इस ऊष्मा से पानी की वाष्प बनकर उस वाष्प की सहायता से टरबाइंस चलाए जाते हैं और विद्युत निर्माण होती है। इन परमाणु भट्टियों में कोयले की जगह यूरेनियम 235, थोरियम, प्लूटोनियम जैसे परमाणु ईंधन का उपयोग किया जाता है। इसे कोयला बचा सकते हैं और यह पर्यावरण के लिए अनुकूल है।
भारत में थोरियम 232 के बहुत बड़े भंडार हैं। इसलिए भारतीय वैज्ञानिकों ने भविष्य में ऐसी परमाणु भट्टियां बनाने का विचार किया है जो थोरियम 232 का उपयोग करके यूरेनियम 235 समस्थानिक में रूपांतरित की जाएगी। परमाणु ऊर्जा विलय अभिक्रिया से भी उत्पन्न कर सकते हैं। विलय अभिक्रिया में चार हाइड्रोजन नाभिक का विलय होकर हीलियम का नाभिक और बहुत सारी ऊर्जा उत्पन्न होती है। ये विलय अभिक्रिया सूर्य में होती है। ये नाभिकीय विलय अभिक्रिया होने के लिए बहुत उच्च तापमान लगता है। पृथ्वी पर विलय अभिक्रिया परमाणु भट्टी के लिए प्रयत्न जारी है, क्योंकि वह अधिक निर्मल स्रोत है। वह रेडियोधर्मी उपोत्पाद उत्पन्न नहीं करता। विखंडन अभिक्रिया के कारण रेडियोधर्मी उत्पाद उत्पन्न होते हैं। इनका निपटान एक बड़ी समस्या है। इसमें आयोडीन, कैल्शियम, स्ट्रोंटियम, जेनॉन और बेरियम के समस्थानिक हैं। अभी यह रेडियोधर्मी कचरा समुद्र के तल में गाड़ा जाता है, जिससे समुद्र का पर्यावरण बिगड़ता है। यूरेनियम की बड़ी मात्रा श्वसन से शरीर में जाने से फेफड़ों का कर्करोग हो सकता है। यूरेनियम के निगलने से किडनी खराब हो सकती है। उसका रेडियोधर्मी क्षय अनेक रोगों का कारण बन सकता है। रेडियोधर्मी कचरे के निपटान के मार्ग हमें ढूँढने चाहिए। केवल तब ही हम परमाणु भट्टी से निर्मित ऊर्जा पर्यावरण के लिए हानिकारक नहीं है ऐसा कह सकेंगे। परमाणु भट्टी में दो बड़े अपघात हुए। एक, चेरनोबिल के परमाणु भट्टी में 26 अप्रैल 1986 में बहुत बड़ा अपघात हुआ। प्रिप्याट का भाग अब भी रहने लायक नहीं है और वहां अब भी उच्च मात्रा में विकिरण हो रहा है। दो, फुकुशिमा डाइची के परमाणु भट्टी में सुनामी के कारण 11 मार्च 2011 में अपघात हुआ था। विकिरण इतना था कि वहां से लोगों को हटाना पड़ा। इन दोनों जगहों पर अब भी बड़ी मात्रा में विकिरण हो रहा है, जिसके कारण वहां लोग नहीं रह सकते। सार, भट्टी में यूरेनियम, प्लूटोनियम अथवा थोरियम जैसे परमाणु ईंधनों का उपयोग करते हैं। एक किलोग्राम यूरेनियम के विखंडन से तैयार होने वाली ऊर्जा तीन दशलक्ष टन कोयला जलाकर निर्माण की हुई ऊर्जा के बराबर होती है। परमाणु ऊर्जा एक ऐसी ऊर्जा है जो पर्यावरण को कम हानि पहुंचाती है, क्योंकि उसमें ज्वलन अथवा कार्बन डाइऑक्साइड या अन्य प्रदूषण करने वाली गैसों की उत्पत्ति नहीं होती। आगे दी हुई कृति करो। भारत के परमाणु शक्ति संयंत्र की सूची बनाओ और उन्हें भारत के नक्शे पर दर्शाओ।